कि यहां पर बात करें तो बोल की रखा है कि नोटीस फॉर्मेशन है जिसका पोस्ट को जो है वो है 920 ठीक है गाईस यहां पर नीचे बोल के रखा है कि जो रिटन टेस्ट है इस पोस्ट के लिए वो कंड़क्ट कराया जा रहा है कतिस दस तो हजार एकिस को और वो भी इवनिंग शेशन में तो यहां पर उसके ही रिकार्डिंग की बात की गई है as per RNP rules बोलके रखा है कि जो भी आपका कैंडिडेट है उसके पास बैचलर डिगरी होनी चाहिए पास होनी चाहिए उसकी बैचलर डिगरी फ्रॉम रिकॉर्गनाइजड उनिवस्टी ठीक है नोट में यहां पर बताके रखा है कि कैंडिडेट आपका इलि पर यहां पर यह भी चीज बताके रखी है कि जिनके पास ही माचली बनोफाइड है उनके उपर यह कंडिशन अप्लाइड नहीं होती ठीक है नमबर टू बोलके रखा है कि एज जो है आपके वो 18 से लेके 45 येर्स होनी चाहिए 1-1-2021 की यहां बात कर दी है ठीक है आपको प पोस्टे हैं ठीक है तो इस पेराग्राफ में यही मेंचिन किया गया है कि जिसने भी यहां पर जिन भी कंडिडेट्स ने इसके लिए अपलाई किया है आपने ओनलाइन रिकूट्मेंट एप्लिकेशन के लिए ठीक है और अपने फीस वगारा सब में समिट गई है और यहा तो क्या किया गया है एड्मिटीड किया गया है प्रोविशनली जो आपका रिटन टेस्ट होगा कतिस दस तो हजार इवनिंग शेशन में ठीक है गाईस तो इनीचे यह भी बोलके रखा है कि किसी कैंडिडेट के पास अगर एजेंशिल क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया जाये वो फुलफिल नहीं करता है चाहorer वो एजेस से रिगार्डिंग हो चाहर वो किसी भी आपके क्वालिफिकेशन से रिगार्डिंग हो इवन ओथ उनको रोल नंबर भी जिनेरेट हो गया है तो उनका कैंडिडेट जो है वो कैंसल किया जा सकता है किसी भी स्टेच पर तो इस जिसका आपने खास ध्यान रखना है ठीक है गाईस तो जिनका भी एक्जाम है उनको all the very very best और गाईस यह बहुत ही जादा important information आपके लिए थी तो मैंने आपके साथ share कर दे ठीक है गाईस अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो get it clear चैनल को लाइक कीजिए share कीजिए and subscribe एजिए thank you have a good day and all the best